Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल और आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर हमारे YouTube channel JR tutorials में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। देखो एक चीज मैं आपसे बताना चाहता हूं कि हमने आपके लिए बहुत ज्यादा मेहनत की है एंड कंटिन्यूअस कर रहे हैं और आने वाले समय में भी कंटिन्यूअस मेहनत करने वाले हैं। बस यार छोटी सी चीजें आपसे कुछ शेयर करनी थी। हमेशा दिल में कुछ बातें रहती है, हमेशा हम लाइव सेशन नहीं भी कर पाते हैं, संडे को आके कभी कभी हम बाहर भी चले जाते हैं। तो क्या होता है ना कि कुछ बातें मेरे जो दिल में होती है ना वो आपसे शेयर नहीं कर पाता। तो यार हर वीडियो के स्टार्टिंग में थोड़ा एक मिनट बोल लेता हूँ, तो अगर आपकी परमिशन है तो एक मिनट बोल लेता हूँ यार दिल की बातें। तो देखो सबसे पहले आपको याद होगा कि आ, हमारा ये जो 2000 अभी जो 22 चल रहा है ये भी खत्म होने वाला है, मतलब दिसंबर आ गया। तो मतलब देखते ही देखते समय बहुत जल्दी बीत रहा है। और जस्ट मुझे लगता है कि यार लॉकडाउन हुआ था, हमने चैनल की शुरुआत की थी, तो आप लोग ने बोला कि यार मतलब ये ये वीडियोस बनाओ, ऐसे वीडियोस बनाओ। तो यार देखो हमने ना स्टार्ट किया था नाइन्थ स्टैंडर्ड से, फिर टेंथ स्टैंडर्ड पे फोकस किया, फिर इलेवंथ पे, फिर बाकी जो छोटे बच्चे थे सातवीं आठवीं उन्होंने भी बोला। और आपके जो छोटे बच्चे मतलब आपने जो डिमांड किया सिक्स स्टैंडर्ड वालों ने, मैं कभी सोचा नहीं था कि मैं सिक्स स्टैंडर्ड को पढ़ा सकता हूँ। यानी इतने छोटे स्टूडेंट होते हैं ना, मैं हमेशा बड़े स्टूडेंट्स को मैंने पढ़ाया, मैंने इंजीनियरिंग को पढ़ाया, मैंने करियर की शुरुआत इंजीनियरिंग डिप्लोमा को पढ़ा के की है, ठीक है। मैं प्रोफेसर था एक कॉलेज में। तो मुझे ऐसा लगता है कि यार आ, ये जो चीजें है ना कितनी मतलब अलग तरीके से चल रही है। तो यार एक छोटा सा चीज जो दिल में है आप लोग के लिए कि देखो आप लोग के लिए कंटिन्यूस हम मेहनत कर रहे हैं। सिक्स स्टैंडर्ड के बच्चों आपने डिमांड किया साइंस पढ़ाओ, मैथ्स पढ़ाओ, हिस्ट्री ज्योग्राफी सब चीज हम पढ़ा रहे हैं। तो यार हम जो भी ये वीडियोस डाल रहे हैं ना इस पर प्लीज अपना सपोर्ट जरूर से बनाना, क्योंकि क्या लगता है ना कि देखो हम भी एक तरीके से इंसान है, हम भी इंसान है और कभी कभी हम भी मोटिवेट डीमोटिवेट होते रहते हैं, ठीक है। हम खुद लोगों को मोटिवेशन देते हैं, लेकिन कभी कभार हमारे लाइफ में भी कुछ चीजें ऐसी आ जाती है जो जो हमें थोड़ा निराश करती है, जो थोड़ा हमें नीचे लेके आती है, थोड़ा सा डिमोटिवेशन हमें फील करवाती है, करेक्ट है। लेकिन क्या होता है ना कि जब हम लोग इस पोजीशन में होते हैं तो हमेशा ना हम एक चीज एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे बच्चे के लिए जब हम इतना मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप लोग भी हमारे लिए एफर्ट लगाओ कि यार हम जो ये वीडियोस बना रहे हैं आप लोग अपने दोस्तों को शेयर करो, ठीक है। और जितना हो सके चैनल पे लोगों को लेके आओ, चैनल को सब्सक्राइब करो। लेकिन एक छोटा सा चीज हमने और शुरू की है जो कि दोस्तों JR tutorials का एप्लीकेशन। तो अगर आपने हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो जरूर से कर लेना, क्योंकि यहाँ पे ना आप लोगों के लिए कंटेंट्स आने वाला है। तो जिन्होंने भी डाउनलोड कर लिया है तो आप लोग जाके ना अंदर ऐप में देखो बहुत सारी चीज आ चुकी है और बहुत सारे वीडियोस आने भी वाले हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। और ये एप्लीकेशन जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया प्ले स्टोर में जाके बस डाउनलोड कर ले, इंस्टॉल कर लेना और अच्छे अच्छे रिव्यूज रेटिंग दे देना, रजिस्टर कर लेना। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करना होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो रजिस्टर करके रख लो, ठीक है। डाउनलोड करना बड़ी बात नहीं है, लेकिन रजिस्टर आपको करना पड़ता है। रजिस्टर कर लो अपना सब चीज डाल के, तो जरूर से कर लेना, ठीक है। तो देखो हम आज भी एक वीडियो लेकर आए हैं, जो चैप्टर हमारा चल रहा था Ratio and Proportion का, आज हमारा है लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम ये चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और प्रैक्टिस सेट नंबर 29 जो है सॉल्व करेंगे। तो क्या आप लोग तैयार हो? सिक्स स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स मैथ्स पढ़ने वाले हैं, बहुत मजेदार तरीके से मजा आएगा आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो हम पढ़ने वाले हैं हमारा जो प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है 29, तो आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहना। अब देखो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ गया, ठीक है, देखो हर एक चीज में आपको समझना पड़ेगा कि हो क्या रहा है। पहला क्वेश्चन जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे क्या बोल रहा है, if 20 metres of cloth cost 3600, मतलब 20 मीटर का जो कपड़ा है, क्लॉथ है, इसका जो पैसा लग रहा है वो 3600 रुपया लग रहा है, मतलब 3600 रुपीज लग रहा है। देखो क्वेश्चंस को आपको समझना पड़ेगा तभी आपको वो चीज समझ में आएगी। Find the cost of 16 metre of cloth, मतलब जब 20 मीटर कपड़ा खरीदा तो 3600 रुपया लगा, तो 16 मीटर का कितना लगेगा? तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले 20 मीटर का 3600 लग रहा है तो एक मीटर का कितना लगेगा, तो 1 metre is equal to question mark. पहले तो निकालना पड़ेगा ना एक मीटर का कितना लगेगा। तो एक मीटर जो कपड़ा है, 1 metre cloth is equal to 3600 रुपया जो 20 मीटर का लग रहा है, अगर मैं उसको 20 से डिवाइड कर दूं तो हमें एक मीटर का कपड़ा का वैल्यू मिल जाएगा। तो 0 0 कैंसिल, 2 1 2, 2 18 36 और ये 0, मतलब 180 रुपीज, मतलब एक मीटर कपड़े का 180 रुपया लग रहा है। तो हमें कितना निकालना है, 16 मीटर का निकालना है। तो 16 metre for 16 metre is equal to 16 multiply by this value 180 rupees. ठीक है, तो कर लो, 16 को 180 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। तो कितना आ रहा है 16 को 180 से मल्टीप्लाई करके, तो ये आपका आ रहा है दोस्तों 2880 रुपीज। मल्टीप्लाई करके देख लेना, आपका वैल्यू आ जाएगा। तो 2880 रुपया लगेगा अगर हम 16 मीटर कपड़ा जो है वो खरीदेंगे। ठीक है, समझ में आ गया। तो कितना इजी क्वेश्चंस होते हैं, इस प्रकार से हम लोग आपको समझा रहे हैं कि आपका कोई भी एग्जाम्पल्स आने दो, क्योंकि जरूरी नहीं है कि यही आ जाए, हो सकता है यही आ जाए, हो सकता है ये 20 मीटर के जगह पे आपको 40 मीटर दिया हो, ये 16 मीटर के जगह पे आपको 15 मीटर दिखाओ। तो क्वेश्चंस अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन पैटर्न जो होता है क्वेश्चन का, पूछने का तरीका जो होता है वो सेम होता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, तो उम्मीद करता हूं ये अच्छे तरीके से आप कर लोगे अगर ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे तो। सेकंड क्वेश्चन पे जाते हैं दोस्तों, जो कि आप देख पा रहे हो क्या बोल रहा है, find the cost of 8 KG of rice if the cost of 10 KG is 325। मतलब क्या बोल रहा है कि 10 केजी जो राइस है, 10 किलो जो राइस है, उसका पैसा कितना लग रहा है, 325 रुपीज लग रहा है। ठीक है, हमें पूछा है 8 केजी का निकालो, लेकिन 8 केजी निकालने के पहले मुझे 1 केजी का पता होना चाहिए ना। 10 किलो मैंने 325 में खरीदा तो 1 किलो कितने में खरीदूंगा, तो फॉर 1 किलो राइस अगर इसका मुझे प्राइस निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो 325 रुपया है इसको मुझे 10 केजी से डिवाइड करना पड़ेगा। 325 10 केजी है, लेकिन 1 केजी कितना होगा, डिवाइड बाय 10, तो that is nothing but 32.5 rupees. ठीक है ना, 10 है ना, तो ये एक नंबर का पॉइंट हो जाएगा 32.5 रुपीज। तो ये आ गया 1 किलो राइस का। तो 1 किलो राइस का दाम मुझे पता चल गया 32.5 रुपीज है। ठीक है, समझ में आ रहा है बच्चे लोग? ठीक है, तो 32.5 1 किलो का है, तो ऐसे कितने किलो का निकालना है मुझे, कॉस्ट ऑफ 8 केजी निकालना है। तो फॉर 8 केजी राइस कितना करना पड़ेगा, 8 से 8 केजी राइस है ना, तो 8 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 1 केजी का प्राइस कितना है 32.5। ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर लो, 32.5 मल्टीप्लाई बाय अगर आप 8 करोगे तो जो आंसर मिलेगा वो रहेगा आपके 8 किलो राइस का प्राइस। कितना आ रहा है मल्टीप्लाई करके, तो आपका वो जो पैसा आ रहा है जो कि है दोस्तों 32.5 मल्टीप्लाई बाय एट जो कि आ रहा है दो सौ साठ रुपए। ये मल्टीप्लाई करके देख लेना, दो सौ साठ रुपए आ रहा है। बहुत ईजी है, मल्टीप्लाई करने आता है ना आपको, thirty two point five multiply by eight, तो eight five forty, four carry, eight two sixteen plus four twenty, two carry, eight three twenty four plus two twenty six, ठीक है। ये पॉइंट है एक नंबर के बाद, तो एक नंबर के बाद पॉइंट डाल दो तो हो जाएगा टू टू सिक्सटी पॉइंट जीरो, तो पॉइंट जीरो है मतलब कुछ वैल्यू नहीं, तो टू सिक्सटी हम लोग लेंगे, तो आ गया टू सिक्सटी रुपीज। समझ में आ रहा है दोस्तों, कितना इजी कितना सिंपल। तो सोचो ऐसे कितने एग्जांपल्स आपको पूछे जाएंगे, है कि नहीं, तो आप लोग कर पाओगे, है कि नहीं दोस्तों, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है देखो, if 14 chairs cost 5992 how much will have to be paid for 12 chair। 14 chair जो है अगर किसी ने खरीदा, 14 चेयर्स, समझ लो कोई स्कूल होता है, क्लास होता है, तो उसमें चेयर्स होते हैं कई सारे, ठीक है ना। तो यहाँ पे 14 चेयर्स जो है उसका प्राइस जो है कितना हो जाएगा, फाइव नाइन नाइन टू रुपीज। तो मुझे बाकी निकालने के पहले मुझे पता होना चाहिए कि एक चेयर कितने का पड़ा। तो फॉर वन चेयर, एक चेयर के लिए क्या करना पड़ेगा, तो वन चेयर के लिए मुझे करना पड़ेगा, ये जो प्राइस है फाइव नाइन नाइन टू को मुझे डिवाइड करना पड़ेगा 14 से, ठीक है ना। तो जितने में खरीदा उसको 14 से डिवाइड किया, क्योंकि 14 चेयर मैंने खरीदा था, तो डिवाइड कर लो, उसका आंसर आएगा। अब देखो किससे डिवाइड कर सकता हूं, यहाँ पे साइड में कहीं पे डिवाइड करूं क्या, देखो साइड में करता हूं, वन फोर क्या है, सॉरी फाइव नाइन नाइन टू ना, माफ करना, फाइव नाइन नाइन टू को 14 से डिवाइड करना है। 14 का टेबल आता है आपको, 14 वन 14, 14 टू 28, 14 थ्री 42, 14 फोर 56 होता है। तो 14 फोर 56 माइनस कर दो, 9 में से 6 गया 3, ठीक है, 3 बच गया यहाँ पे, और ये अगला नंबर नीचे आ जाएगा 9 हो गया 39। फिर 14 टू 28 होता है, लिख दिया, 9 में से 8 गया 1 और 3 में से गया 1, अब बचा 12। फिर 14 8 जा, 14 8 जा कितना होता है, 112 होता है, तो 14 8 जा 1112 माइनस कर दो 0 आ गया, मतलब ये हमारा आंसर आ गया 428। तो इसका आंसर कितना आया, 428 रुपीज। मतलब एक चेयर का जो कीमत है वो है 428 रुपया। तो एक चेयर का वैल्यू 428 रुपया है, तो मुझे वैसे कितने चेयर के निकालने हैं, 12 चेयर के निकाल रहे हैं। तो हम लोग कैसा करेंगे, फॉर 12 चेयर्स, 12 चेयर्स का कितना हो जाएगा प्राइस, मतलब 12 चेयर मल्टीप्लाई बाय एक चेयर का प्राइस कितना है 428, तो मल्टीप्लाई कर लो आंसर आ जाएगा। तो 12 मल्टीप्लाई बाय 428 जब आप करोगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा दोस्तों 5136 रुपीज। मतलब जब मैंने 14 चेयर खरीदा तो 5992 रुपया मैंने दिया, ठीक है। लेकिन अगर मैंने 12 चेयर्स जब खरीदा होता, ठीक है, तो यहां पे कितना मुझे देना पड़ता, 5136 रुपीज जो है वो देना पड़ता। समझ में आ गया कितना सिंपल और कितना इजी है कि नहीं दोस्तों? कमेंट करते रहो, मैं आप लोगों के कमेंट्स का वेट कर रहा हूं, क्योंकि आप लोग जब कमेंट करते हो और वीडियो को लाइक करते हो ना, तो मुझे मोटिवेशन अपने आप आ जाता है। और दोस्तों को शेयर करके बताओ, देखो इतना मेहनत कोई नहीं करता होगा यार छोटे बच्चों के लिए, तो यार इस चीज के लिए तो हमें सपोर्ट कर दो यार, क्योंकि ये सपोर्ट ना हम मतलब अकेले नहीं चल सकते। ये जो जर्नी आपने जो दो साल तीन साल देखी है मेरी, ठीक है ना, ये जर्नी बहुत लंबी और आने आने वाले टाइम में बहुत लंबा सफर तय करना है। तो इसमें आप लोग का मुझे प्यार चाहिए, हाथ मुझे हाथ पकड़ के चलना मतलब सिखाओ एक तरीके से, क्योंकि आप हो तो हमें दोस्तों, तो सपोर्ट बनाए रखो तभी एनर्जी आती है दोस्तों, ठीक है। तो प्लीज शेयर करते रहना वीडियोस को, लाइक करते रहना, कॉमेंट अच्छा अच्छा करते रहना, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे जो कि है चौथा क्वेश्चन। देखो क्या बोल रहा है, the weight of thirty box is six KG, मतलब तीस बॉक्स है, इसका वेट कितना है दोस्तों, छह kilo. What is the weight of 1080 such box, मतलब 30 बॉक्स का वेट 6 किलो है सबसे पहली बात। तो वन बॉक्स का वेट कितना होगा, तो one box weight is equal to 6 divide by 30, मतलब 6 बॉक्स का सॉरी तीस बॉक्स का जो वेट है 6 केजी है, तो एक बॉक्स का वेट कितना होगा, ठीक है। तो 6 डिवाइड बाय 30 कितना हो जाएगा, करके देखो, करके देखो 6 डिवाइड बाय 30, ठीक है, कितना हो जाएगा बताओ, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, मतलब वन बाय फाइव के जी, ठीक है, वन बाय फाइव के जी, मतलब एक बॉक्स का जो वेट है वो वन बाय फाइव के जी है। करेक्ट है कि नहीं, समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, बहुत ईजी है ये, ठीक है। अब वन बाय फाइव के जी है, अब मुझे कितने बॉक्स का निकालना है, कहां गया, the weight of thirty box का सिक्स के जी है, तो एक बॉक्स का है one five five K G, one by five K G, what is the weight of one zero eight zero, मतलब एक हजार अस्सी बॉक्स के लिए कितना होगा, तो फॉर एक हजार अस्सी, one zero eight zero boxes weight is equal to कितना हो जाएगा वेट, एक बॉक्स का वेट है वन बाय फाइव के जी, तो मल्टीप्लाई बाय एक हजार अस्सी कर दो तो हमें मिल जाएगा एक हजार अस्सी के बॉक्स का कितना वेट हो रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं बच्चे? देखो मैं इस साइड इसलिए देखता हूं कि यहाँ पे स्क्रीन लगा हुआ है तो मैं देखता हूं कि सब सही चल रहा है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे एट है तो फिर हो जाएगा फाइव वन जा फाइव और थर्टी है फाइव सिक्स जा थर्टी, मतलब दो सौ सोलह। तो हमारा जो आंसर आएगा वो आ जाएगा दो सौ सोलह केजी। मतलब जब मेरे पास सिर्फ और सिर्फ थर्टी बॉक्स थे तो उस बॉक्सेस का जो वजन था वो छह किलो था, लेकिन अब मेरे पास एक हजार अस्सी बॉक्स है तो उसका वजन कितना है दो सौ सोलह केजी। तो सोचो भंगार में बेचोगे तो कितना पैसा मिलेगा, <laughs> ठीक है ना, और रद्दी बेचते हैं ना भंगार वाले को, कितना पैसा कमाओगे। तो इस प्रकार से होता है। समझ में आया, क्लियर है? कमेंट करते रहो, समझ में आया कि नहीं आया अच्छी तरीके से, ठीक है। अब चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पे। देखो क्या पूछा है अगला क्वेश्चन, देखो इसको समझो क्या बोल रहा है, एक car travelling at a uniform speed covers at a distance of 165 kilometre in three hour. मतलब एक कार जो है उसने कवर किया, कितना कवर किया डिस्टेंस, एक कार ने डिस्टेंस कवर किया, कितना कवर किया, 165 किलोमीटर कवर किया, कितने घंटे में, तीन घंटे में। मतलब सोचो तीन घंटे लगे उसको 165 किलोमीटर जाने में। फिर बोल रहा है at the same speed, at the same speed मतलब स्पीड सेम है, how long will it take to cover a distance of 330 kilometre. मतलब वो अगर गाड़ी सेम स्पीड से चल रही है तो जैसे 165 किलोमीटर कवर किया तो तीन घंटा लगा, वैसे ही अगर वो 330 किलोमीटर कवर करेगा तो कितना समय लगेगा, बहुत इजी है, निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मुझे ये जानना पड़ेगा कि एक घंटे में कितना कवर किया, समझ में आ रहा है, हमें सबसे पहले निकालना पड़ेगा कि एक घंटे में उसने कितना कवर किया, ठीक है।
उसके हिसाब से निकालेंगे। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें इसमें जो भी चीज हमें हमारे पास पता है, हमें एक चीज पता है, क्या पता है दोस्तों बताओ मुझे, क्या पता है? स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहां पे मेरे पास डिस्टेंस कितना है, 165 किलोमीटर, ठीक है, 165 किलोमीटर है, टाइम कितना है, तीन आवर्स। अगर मैं इसको मल्टी डिवाइड करने की कोशिश करूं, ठीक है, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, फिर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, मतलब आपका स्पीड जो आया वो आया 55 किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपका स्पीड आ गया 55 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपको पूछा है कि how long it will take, मतलब फिर से टाइम निकालना है। तो अगर मुझे टाइम निकालना होता, अगर मुझे टाइम निकालना होता तो स्पीड इधर आ जाता, टाइम उधर चला जाता, तो time will be equal to distance upon time होता, सॉरी टाइम नहीं स्पीड होता इस बार, क्योंकि टाइम पहले नीचे था, अब इसको इधर भेज दिया, अब स्पीड को इधर ला दिया फॉर्मूले में। तो मेरे पास डिस्टेंस कितना है 330 किलोमीटर। हमको क्या पूछा है दोस्तों कि 330 किलोमीटर जाने में उसको कितना समय लगेगा, तो 330 किलोमीटर जाना है, स्पीड कितना है 55, तो ये निकाल दिया। किसके टेबल में जाएगा, 5 के टेबल में जाएगा, फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन के टेबल में भी जाएगा, डायरेक्ट जाएगा इलेवन के, इलेवन के टेबल में। देखो इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव और इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री और ये जीरो, अब फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, मतलब आपका वैल्यू आया सिक्स। और टाइम है तो टाइम मतलब सिक्स आवर्स बोलेंगे हम लोग, मतलब छह घंटे लगे, छह घंटे लगे कितने में जाने में, 330। तो पहले का आंसर आ गया, ये ए वाले का आंसर आ गया। इसमें दो क्वेश्चन है, तो ए वाला है और बी वाला है। तो सबसे पहले हमने क्या निकाल लिया, ए का आंसर निकाल दिया कि पहले एक्चुअली जो गाड़ी चल रही थी वो तीन घंटे में एक सौ पैंसठ किलोमीटर चल रही थी। अब स्पीड उतना ही है, स्पीड कितना है 55 किलोमीटर पर आवर स्पीड है, स्पीड उतना ही रखा, लेकिन अगर मुझे 330 किलोमीटर जाना होता तो मुझे कितना टाइम लगेगा, छह घंटा लगेगा। समझ में आ गया, क्लियर है, ओके। अब हम लोग बढ़ेंगे आगे जो कि है बी। बी वाला क्या पूछा है, देखो how far will it travel in eight hours, तो एट घंटे में कितना ट्रैवल करना पड़ेगा, मतलब आपको क्या बोल रहा है, डिस्टेंस निकालने बोला, how far, how far मतलब डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा, डिस्टेंस के लिए फॉर्मूला हो जाएगा स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम, ठीक है। तो स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा। तो स्पीड कितना है 55 किलोमीटर पर आवर और टाइम कितना है, कितना पूछा है आठ घंटा। देखो टाइम कितना दिया है आठ घंटा, तो 55 मल्टीप्लाई बाय 8 कर दो, एट फाइव ज़ा फोर्टी होता है, फोर कैरी, एट फाइव ज़ा फोर्टी और फोर, फोर्टी फोर हो गया। तो 44 किलोमीटर, 440 किलोमीटर जो है वो भागेगा, मतलब वो गाड़ी चलेगी आठ घंटे में, मतलब उतनी स्पीड से अगर वो आठ घंटा कंटिन्यूस गाड़ी चलाएगा तो कितना डिस्टेंस कवर कर लेगा, 440 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर कर लेगा। करेक्ट है, समझ में आया? तो सोचो आप कितने इजी एग्जांपल्स होते हैं, ऐसे एग्जांपल्स एग्जाम में पूछेंगे तो आप कितना आसानी से आंसर को सॉल्व कर सकते हो। करेक्ट है। अब मैं चलूंगा हमारे एक आखिरी क्वेश्चन पे, बाकी के लिए आपका होमवर्क दे रहा हूं, लेकिन ये सिक्स्थ में करा दूंगा, उसके बाद के एग्जांपल्स आपके लिए छोड़ रहा हूं, होमवर्क कर लेना, ठीक है। A tractor uses up to 12 litre of diesel while ploughing 3 acre of land, मतलब 3 एकड़, ए सी आर ई, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक हो गया।
थ्री एकड़ जमीन जो है, थ्री एकड़ लैंड को प्लव करने के लिए, प्लव मतलब क्या होता है, खेत को पहले वो वो फावड़ा लेके वो करते हैं ना, खेत जुताई करते हैं, ऑब्वियसली आपको पता है प्लविंग करते हैं। तो तीन एकड़ लैंड को प्लव करने के लिए उसको कितना लग रहा है, बारह लीटर, ठीक है, बारह लीटर डीजल लग रहा है, ठीक है, हमने लिख दिया ये बारह लीटर डीजल लग रहा है। अब पूछा यह है how much diesel will be needed to plough nineteen litre nineteen एकड़, तो बारह सॉरी तीन एकड़ को लग रहा है बारह लीटर, तो उन्नीस एकड़ को कितना लगेगा? तो सबसे पहले मुझे पता होना चाहिए कि एक एकड़ को कितना लगेगा। तो फॉर वन एकड़, एक एकड़ लैंड को प्लव करने के लिए कितना लगेगा, बारह लीटर लग रहा था, लेकिन तीन एकड़ के लिए लग रहा था, डिवाइड बाय थ्री यानी चार क्या लग रहा है, लीटर लग रहा है, ठीक है ना, चार लीटर डीजल लग रहा है। मतलब देखो यहाँ पे कंसेप्ट समझो, कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पे, कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ रहा है तो पहले मेरे पास तीन एकड़ लैंड था, तीन एकड़ लैंड को बारह लीटर लग रहे थे, तो एक एकड़ को कितना लग रहा है, चार लीटर, डिवाइड बाय थ्री कर दिया तो चार लीटर एक एकड़ को लगेगा। तो ऐसे हमें कितने एकड़ निकालना है, फॉर नाइनटीन एकड़ निकालना है। तो फॉर नाइनटीन एकड़ लैंड प्लविंग करने के लिए मुझे कितना लीटर लगेगा, कितना एकड़ है, उन्नीस एकड़ है, और एक एकड़ को कितना लग रहा है, चार लीटर, तो नाइनटीन मल्टीप्लाई बाय फोर, नाइनटीन फोर जा, नाइनटीन फोर जा सेवेंटी, नहीं नाइनटीन टू थर्टी एट, थर्टी एट का डबल कितना होता है, सेवेंटी सिक्स, बराबर, नाइनटीन फोर जा कितना होता है दोस्तों, सेवेंटी सिक्स होता है। तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो फॉर नाइनटीन एकड़ लैंड प्लविंग नाइनटीन फोर सेवेंटी सिक्स लीटर डीजल जो है वो लगेगा, करेक्ट है, खत्म। कितना इजी था। तो उन्नीस एकड़ के लिए सेवेंटी सिक्स लीटर, वैसे आपको पच्चीस लीटर पूछ दे, पचास लीटर पूछ दे, तो जो भी है वो एक लीटर के वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो कितना आसानी से निकाल दिया आंसर, तो कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर। तो इतना इजी तरीके से हमने ये जो पूरा का पूरा जो प्रैक्टिस सेट जो आप देख पा रहे हो, ये पूरा हमने क्या कर दिया दोस्तों, कंप्लीट कर दिया है। अब इसी के साथ ये प्रैक्टिस सेट भी कंप्लीट हो गया और इसी के साथ जो आपका ये चैप्टर था Ratio एंड Proportion, ये भी कंप्लीट हो गया। तो अपने सभी दोस्तों को बता दो कि सर ने ratio and proportion chapter maths का सिक्स स्टैंडर्ड का कंप्लीट कर दिया, तो आप लोग जाके वीडियोस देख लेना, दो ही लेक्चर लगे, फटाफट कंप्लीट हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो शेयर करके बता देना। और पहली बार अगर चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.